सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाईए बैल आइकन ताकि आप आसके हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असाने से हेलो नमस्काल दोस्तो मेरा नाव रहतास निमे और अब सभी का स्वागत हमारे यूटूब चैनल निमिजनेट प्रोफे दोस्तो आज हम बात कने वाले हैं ICT के अंदर 2012 से लेके 2020 तक रिपीटिड होने वाले कोशन के बारे में सबी की ठेख़ेंगे चाहिए तो हमारा paid course से जरूर जोईन किजी इसमें हम आपको क्या देने वाले हैं नमर एक 2022 के new updated notes देंगे नमर दो 2012 से लेके 2020 तक सभी सिट के question paper हिंद इंगलिस में देंगे नमर तीन पे दोस्तो हम आपको 2012 से लेके 2020 तक सभी सिट के unit wise question आपको देखने को मिलेंगे नमर पांस के दोस्तो हम आपको old 10 unit की add free videos देने वाले हैं इसके अलावा भी आपको paid course में बहुत कुछ मिलने वाला है हम आपको math or TI के सभी question का solution provide करवाएंगे और इसके साथ दोस्तो हम आपको यह विताएंगे कि ऐसे कौन से question है जो बारवान exam के अंदर repeat होते हैं तो दोस्तो देव किस्वाब की अभी जोइन कीजिए हमारा paid course क्योंकि निमीजीनेट है तो ज्यारव है और दोस्तो हमने सभी यूनिट की ऐसे PDF बना रखी है यह देखे दोस्तो यह जून 2013 का question पेपर है और बिलकुल ही असान question पूछे जाते दोस्तो यह देखे जैसे question number 37 आप देख सकते हैं एक gigabyte is equal to एक जिबी किसके equal to होता है तो इसका answer है एक हजार 24 मेगावाइट है बिलकुल असान question है दोस्तो आप देखना किस तरह से question repeat होते हैं बिलकुल असान question repeat हो रहे हैं और अगर आप यह repeated question कर लेते हैं और जितने भी topic wise question है वो कर लेते तो बिलकुल असान इस आपका न one billion character one billion character किसके equal to होता है तो इस cancer है दोस्तो गीगावाइट ठीक है अब देखिए इसकी मैंने एक trick बताई थे आपको अगर million की बात कर ले million की बात करेंगे तो मेगावाइट आएगा M से मेगावाइट ठीक है million मतलब मेगावाइट और अगर यहां पे यह बात कर ले billion की बा किस कियागा terabyte के trillion terabyte T से T M से M ठीक है और B से जी तो यह trick मैंने आपको पहले बताई हुई है तो इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं और आगे हम देखते हैं दोस्तों यह देखिए इन एक computer एक बाइट के इंदर कितने bits होते हैं तो यह दीखें एट बीट होते हैं त यह दीखें यह हमारे एक और question है कि यहाँ पर if one gigabyte is equal to two की power 30 bytes of data storage ठीक है एक gigabyte अगर दो की power 30 bytes के equal है तो 1024 terabyte is equal to किसके होगा तो दोस्तों इसका जो right answer है two की power 50 होगा ठीक है लेकिन UGC ने इसका जो answer है two की power 53 दिया है यह answer इसका wrong answer दोस्तों और यह answer कैसे ठीक होगा इसकी trick हम मैंने आपको बताई है बहुत अच्छे तरीके से हमने explain किया हुआ है देखें जब हम इसकी power की बात करते हैं तो power 10, 20, 30 इस तरह से बढ़ती हुई हमारी जगती है तो gigabyte पे two की power 30 हो जाएगा फिर आएगा हमारा terabyte terabyte में two की power 40 हो जाएगा और यहाँ पे 1024 terabyte की बात कर रहा है 1024 terabyte यानि की one petabyte यहाँ पे होगा तो उसमें कितना हो जाएगा दोस्तों हमारा two की power 50 होगा तो इस cancer two नहीं होगा two की power 50 answer number a होगा लेकिन यहाँ पे यूजी से इस cancer two दिया यह wrong answer है दोस्तों और आगे हम देखत से आगे किस तरह से question repeat हुआ है यह देखिए एक और question आ गया हमारा memory से related है which one of the following correct list computer memory time from highest to lowest speed अब speed के मामले में दोस्तों यह चीज़ भी हमें पता होने जरूरी है इसमें से question आए हैं दोस्तों यह देखिए इसका answer answer three है CPU register और फिर है cash memory फिर main memory और फिर secondary memory highest to lowest सबसे high speed किसकी ह CPU register किये दोस्तों उसके बाद में cash memory किये उसके बाद में main memory और फिर secondary memory है ठीक है आप इसको इस तरह से याद रख सकते हैं और अगर storage की बात कर ले ना दोस्तों storage की बात करे तो यह reciprocal हो जाएगा उल्टा हो जाएगा storage के अंदर secondary storage सबसे पहले आएगा इसकी बहुत ज्यादा storage होती है secondary storage उसके बाद हमारा main memory आएगा फिर cash memory आएगा फिर cpu register आएगा ठीक है और आगे यह देखें नॉबंबर 2017 का question paper है और इसके इसके अंदर देखें the data storage here actually consists of इसमें देखें इसमें हमें data storage बताना है arrange करना है तो इसमें इसका answer है दोस्तों two answer है सबसे पहले bits होता है सबसे छोटी का है हमारी bits होती है फिर bytes होती है फिर field record file and database इस तरह से हम इसको arrange कर शकते हैं यह यह जितनी ही sequence है दोस्तों इन sequence को आप अच्छे से याद कर लेना इनमें से question आ सकता है और यह देखें which one of the flowing represent a billion character अब देखें अभी हम करके आए थे ना पीछे यही डिक्टो क copy question करके आए और मैंने बताए था billion की बात करें तो gigabyte आएगा million की बात करें तो megabyte आएगा trillion की बात करें तो terabyte आएगा तो आप देख सकते कि किस तरह से question हमारे repeat हो रहे है डिक्टो को पी question repeat हो रहे है अब देखें यहां पर इन्होंने फिर से पूछ लिया storage को smallest to high largest unit में हमें arrange करना सबसे पहले छोटी भी फिर उससे वड़ी फिर उससे वड़ी तो इस हमारा tehdyefbac एफ हमारा Pizza नम्बर फेकश होगाória मेगावाइٹ होगा और फिर गिजावाइट होगा फिर टेरावाइट होगा तो आप इस तरह से इसको अर्रेंज कर शक्ते हैं और यही कोष्चन दोस्तों इसी तरह का कोष्चन 2020 के अंदर भी आया है किस तरह से ेपीट हुआ है वह मैं आप question number 40 यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर हमें बताना है कि कौन सा गलत है, गलत हमें बताना है, अगर हमें सही के बारे में पता होगा, तो हम गलत answer find out कर सकते हैं, यह देखिए, वन गीगावाइट, वन जी बी इकोल टू कितना है, एक जार चोविस, मल्टिप्लाई एक जार भाइट के इकोलडू है, तो देख सकते हैं, किस तरह से question आ रहे हैं, और आगे किस तरह से question आए हैं हमारे memory से related, और अगर आप दोस्तो सभी unit के इस तरह से repeated question देखते हैं, के अंदर टीचिंग के अंदर कमिकेशन के अंदर तो दोस्तों मैं गैरेंटी के साथ कहता हूं कि आपका नैट तो क्या अपका जियारफ भी हो सकता है तो दोस्तों अगर आप चाहिए तो यह नोट्स ले सकते हैं हमने सभी यूनिट के टोपिक वाइज कोशन अलग-लग किये हुए हैं अगर आप इनको करते तो आपका बिल्कुल असानी से नेट जैराफ हो जाएगा अब यह देखें यह आ गया एट टेरावाइट इस इक्वल डू वन टीबी किसके बराबर होता है यह इन्होंने पूछा हुआ है तो इसका अंसर है टू दोस्तों एक हजार चोबिस गीघावायट है कितना असान आंसर है दोस्तों किस जो repeat हुआ है हमारा memory से related काफी question आए हैं दोस्तो 2020 में भी आए हैं वो भी मैं आपको दिखा हुआ अब देखें 47 question number 47 एक बार फिर आ गया और इसके अंदर इन्हों पूछा हुआ है कि कौन सा गलत है गलत हमें बताना है तो वही बात आ रही है दोस्तो अगर हमें सही का पता होगा तो हम गलत निकाल सकते हैं तो यह देखें मेगावाइट की बात कर रहा है तो मेगावाइट में दोस्तो एक हजार चोविस गुना एक हजार चोविस गुना मे 8 bits हमारा आ गया तो इस तरह से इसका अंसर निकाल सकते है और इसके बाद देखते हैं इसके बाद किस तरह से question repeat हुए इसमें से और इसके बाद हम 2020 में भी देखेंगे दोस्तो 2020 में किस तरह से question आये हैं इसमें से तो इस video का पूरा देखना दोस्तो ध्यान से देखना और अगर आप चाहे तो दोस्तों नोट्स भी ले सकते हैं सभी वीडियो भी ले सकते हैं अब यह देखे यह रहा हमारा कोशन नमर चालिस विच वन अफ लोगी पेर लेश्ट मैच यानि कि कौन सा सबसे कम मैच कर रहा है यह देखे जून 2019 का कोशन पेपर ह बिट्स की बात चल रही है और उपर जो आया था ना दोस्तों वहाँ पर बाइट स्था अगर शना ब Jewish आएगा देखन तो यह आठ नहीं आयगा थिर क्या दोनों में confusion मत हो जाना आप और आगे देखिए one terabyte of memory is equal to one tv किसके बराबर है यह हमें बताना है दोस्तों और one tv का उपर भी आया था नहीं question एक question आया था तो देख लिजे दोस्तों किस तरह से question डिक्टो कोपी repeat हो रहे हैं और मैं आपको बहुत बार कहता हूं दोस्तों question हमार इसके डिक्टो कोपी repeat होते हैं तो आप paper first और paper second दोनों के अंदर question paper कीजिए जितने ज्यादा हो उसके उतने ज्यादा question paper कीजिए अब देखिए इसका अंसर के answer no.3 एक हजार चोविस एक हजार चोविस और एक हजार चोविस के भी यहां पर के भी इन्हों नहीं यहां पर दिया हुआ है तो इसका अंसर बिलकुल right है दोस्तों और इसके बाद देखते हैं और किस तरह से question आए यह दिखे यह हमारा गया एक computer has main memory of 960 kb है ठीक है एक computer के अंदर 960 kb है what is the exact number of bytes contained in this memory bytes कितनी होगी वह हमें बताना है दोस्तों अब इस अंसर है दोस्तों थरी है bytes हमें बताना अब देखे bytes हमें बताना है अगर यहां पर बिट साकता ना तो आठ का यूज़ करते हम ठीक है लेकिन यहां पर इन्होंने बाइट्स पूछा है तो इसका अंसर थरी है दोस्तों 960 गुना में 1024 यह इसका right answer है और दोस्तों मैं आप अच्छे से समझा ही हुई है और यह देखिए यह हमारा एक और question आ गया memory से related दो दिसम्बर इवनिंग को paper हुआ था यह Concided the following stories stories हमें बताने में दोस्तों ascending order में बताने है तो इसका answer है दोस्तों answer देख लेते answer एक है इसका BCA B CD-ROM और फिर है DVD-ROM और फिर Hayd-Disk सबसे कम memory किस में आती दोस्तों CD-ROM में आती है हमें पता है CD में बहुत कम memory होती है और फिर DVD में उससे ज़्यादा होती है फिर hard disc में Bहुत ज्यादा memory होती है तो देख लेजिए कितने आसान question है दोस्तों कितने आसान सानों कोच्छन हमारे एक्जाम के अंदर आ रहे हैं बस थोड़ा सा हमें ध्यान देने के आप सकता होती है अब देखें यह हमारा तीन दिसमर दुहोजार इवनिंग सिफ्ट का पेपर है विश्वन ओफ फ्लॉविंग स्टोरेज डिवास स्टोरेज मैक्सिमम अमाउंट ओफ सब्सक्राइब कर दोस्तों हार्ड दिस्क के निर बहुत डीटा श्टॉर पर शक्ते तो इसका अंसरी आजाएगा और हार्ड डिस्क से ऊपर भी कोच्छन आए ना उत्याएं यह व्याना दिखा रहा हो आपको अभी हम करके आएं उस्ट अभी करके यह नहीं हैं यहार्ड डिस्क में थी और यही कोश्चन हमारा दुबारा रिपीट हो गया तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से घुमा फिरा के कोश्चन दे दिखते हैं आगे देखते हैं दोस्तों यह चार दिसंबर तो मैं आपको कोई फेक नहीं दिखा रहा है ठीक आपकी आँखों के सामने लाइव है प्रूफ के साथ आपको दिखा रहा है जो दोस्तों यह कहते हैं कि कोश्चन रिपीट हो रहे हैं ठीक है बहुत कोश्चन रिपीट Breaking होते हैं तो मैंoretों की बात कहता हूँ आपको कि जितने ज्यादा होस के ओल्ड येर कोशन पेपर कीजिए अगर आपको नेट और ज्यारफ क्वालिफाई करना है तो ठीक है और और देखते हैं और हमारे कौन से कौशन रिपीट हुए है ये तो दोस्तों हमारे 2019 तक थे अब हम 2020 में जो एक्जाम हुए ना उसमें देखते हैं कि मेमोरी से रिलेटेड कैसे कोशन हमारे आए है अब ये देखिए हैं हमारा जिए देखिए निमल लिखत में ऐसे उच्टम स्पीड की दिरिष्टी से कंपीटर मेमोरी के सही सोचि कौन सी है Speed के मावनी भे हमें बताना है दोस्तों उस्तम देखिये दोईत्य बंडारन मुख्ये मेमोरी कैस मेमोरी यह इसका राइटा आंसर दोस्तों इसका आंसर नमबर थरी है यह question हमारा repeat हुआ है और उसके बाद में हम बात करते हैं दोस्तों हमारा एक और question आया है memory से related वो भी हमने पहले किया हुआ है उसी से related question है पहले हमने किया ये देखिए भंडारण इंका एकायों के अकारवे संधरों में निम लिखत कौन सा सही है ठीक है ये हमें बताना है अब देखिए पहले हम करके आये थे KB, MB, GB और TB ये करके आये थे अब इन्होंने TB से आगे की बात इन्होंने पूछ ली अब देखिए TB के बाद क्या आता है दोस्तो हमारे पास peta white आता है फिर exa white आता है फिर jetta white आता है ये चीज़ आप ध्यान में रखना दोस्तो और ये पूरी की पूरी series मैंने आपको करवाई हुई है हमारी जो theory वाली वीडियो है वो आप देखना दोस्तो उसके अंदर आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा ठीक है जिन्होंने theory वीडियो की विए उनको बहुत अच्छे से पता है terabyte देखिए पहले आएगा kb आएगा फिर mb आएगा फिर gb आएगा फिर tb आएगा terabyte फिर pb आएगा betabyte फिर आएगा exabyte फिर आएगा जetabyte आएगा ठीक है इसको आप इस तरह से याद रख सकते हैं तो आप आपने देखा दोस्तो किस तरह से हमारे 2011 से लेकर 2020 तक कोशन हमारे repeat हुए हैं कोशन वही होते हैं बस थोड़ा सा घुमा फिरा के वो दे देंते हैं तो दोस्तों मैं उमीद करता हूँ आपको हमारी वीडियो उच्छी लगी होगी अगर वीडियो उच्छी लगी तो इस वीडियो को like किजी comment किजी सेल कीजी और दोस्तों अभी तक हमारी एप डाउनलोड नहीं किया तो हमारी एप को डाउनलोड कर लीजी थैंक्यू दोस्तों अगर आपको नेट और ज्यार्श चाहिए तो हमारा पेड़ कोर से जरूर जोइन किजी इसमें हम आपको क्या देने वाले हैं नमर एक 2020 के न्यू अपडेटिटी नोर्टस देंगे नमर दो 2012 से लेके 2020 तक सभी सिट के उनिट वाइज कोशन आपको देखने को मिलेंगे नमर चाहर पे दोस्तों आपको यूनिट वाइज के अलावा को सब टोपिक वाइज कोशन भी देंगे आज तक जैसे जो भी टाइप प्रोटियाई के सभी कोशन का solution प्रोवाइड करवाएंगे और इसके साथ दोस्तों हम आपको ये विताएंगे कि ऐसे कोशन है जो बार वार एक्जाम के अंदर repeat होते हैं तो दोस्तों देख इस बात की अभी जोईन किजिए हमारा paid course क्योंकि निमीजीनेट है तो ज्यारप है